दोस्तों, इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, तो उसका वीडियो ऊपर आई बटन पे आ रहा होगा, आप क्लिक करके देख सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने बताया था कि मैं इसका नेक्स्ट पार्ट बनाऊंगा, जिसमें मैं इसको कुछ टाइम यूज करने के बाद आप लोगों के साथ खुद का एक्सपीरियंस शेयर करूंगा कि इसको यूज़ करने के बाद मुझे अपने बाइक में क्या-क्या कुछ चेंज मिला है। Hello Dosto Mera Naam Rajat Hai Or Aap Dekh Rahe Hai RIDE WITH BIKE. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ LIQUI MOLY क्या आपको ख़रीदना चाहिए या नहीं ख़रीदना चाहिए, तो इसी के बारे में हम बात करने वाले हैं। इसके पहले मैंने एक वीडियो बना दिया है जिस पे मैंने बताया कि LIQUI MOLY performance kit को अपाची आर टी आर 160 में कैसे यूज करते हैं। आई बटन पे इसका लिंक आ रहा होगा, अगर अब तक आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो अभी जाके आप आई बटन पे क्लिक कीजिए, आपको वो वीडियो मिल जाएगा। आप वहाँ पे देख सकते हैं कि LIQUI MOLY को मैंने किस तरह अपने बाइक में यूज किया है। तो दोस्तों, ये वीडियो प्रमोशन वाला वीडियो नहीं है, इस वीडियो में मैं आपको ऑनेस्ट रिव्यू देने वाला हूँ। तो दोस्तों, पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि LIQUI MOLY performance kit को मैं कुछ दिन यूज करूँगा, उसके बाद मैं एक नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं बताऊंगा कि आपको ये परफॉर्मेंस पैक आपको अपने बाइक में डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए। तो इस वीडियो में मैं कुछ पॉइंट आपके सामने रखने वाला हूं, जैसा कि स्पीड, क्या आपको LIQUI MOLY performance pack डालने के बाद आपकी बाइक रॉकेट जैसी चलेगी। मेरा मतलब कहने का मतलब ये हुआ कि LIQUI MOLY performance pack जो है वो मोटो जीपी रेसिंग बाइक जो होते हैं उसमें यूज किया जाता है। तो क्या हम वही चीज़ अपने बाइक में डाल के हमारी बाइक रेसिंग बाइक वाले फील देती है LIQUI MOLY या नहीं। तो कुछ पॉइंट के बारे में बात करेंगे जिसमें हमारा होगा स्पीड, जो वाइब्रेशन का प्रॉब्लम है वो कम होता है या नहीं, माइलेज का क्या है, और बाइक स्मूथ हुआ या नहीं, या इंजन में कोई आवाज़ आ तो नहीं रहा। तो ये सारे चीज़ों के बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। LIQUI MOLY performance pack को मैंने अपने बाइक में यूज करने के बाद इसका क्या रिजल्ट मुझे मिल रहा है वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। खुद का एक्सपीरियंस, किसी और का मैं नहीं ठेका लिया हूँ, मैं खुद का एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि LIQUI MOLY performance pack को मैंने अपने बाइक में डलवाने के बाद क्या फील किया है। तो पहले वाले वीडियो में जब मैंने LIQUI MOLY performance pack को अपने बाइक में यूज किया था तो उस टाइम मेरे बाइक जो चला हुआ था चौबीस हज़ार आठ सौ इकहत्तर पॉइंट कुछ किलोमीटर चला हुआ था, और अभी मेरा बाइक जो चला हुआ है तो अभी मेरा बाइक जो है पच्चीस हज़ार एक सौ बासठ किलोमीटर चल चुका है, लगभग 290 किलोमीटर प्लस चल चुका है मेरा बाइक। तो ये 10-20 किलोमीटर चलाने के बाद मैं ये वीडियो नहीं बना रहा हूँ, लगभग 300 किलोमीटर चलाने के बाद ही ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, जिससे आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन दे पाऊँ। तो चलिए मैं आपको एक बार कंसोल दिखा देता हूँ कि मैंने इसमें कितना किलोमीटर पहले था और अभी कितना किलोमीटर चल चुका है मेरा बाइक। तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं कितना किलोमीटर हमारा बाइक चल चुका है। और अभी मैं की को ऑन करता हूँ और अभी आप देखेंगे कि ये मेरी बाइक कितना किलोमीटर चल चुकी है। तो अभी आप देख रहे होंगे पच्चीस हज़ार एक सौ पॉइंट फाइव किलोमीटर बाइक मेरा चल चुका है। तो लगभग 290 प्लस किलोमीटर का मैंने बाइक को राइड किया है। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि क्या LIQUI MOLY PERFORMANCE PACK को डलवाने के बाद हमारे बाइक का स्पीड बढ़ता है। तो दोस्तों मेरा खुद का एक्सपीरियंस जहाँ तक रहा, अब मुझे अपने बाइक में 10 से 15 का स्पीड ज़्यादा मिल रहा था, मतलब थ्रोटर में कम दे रहा था और मुझे स्पीड ज़्यादा मिल रहा था। मतलब अगर मैं उस थ्रोटर पे चलाता था पहले बाइक तो 30 या 40 का चलता था, पर जब मैं LIQUI MOLY PERFORMANCE PACK को यूज करने के बाद थ्रोटल सेम डाल रहा हूँ तो मुझे 40 से, अगर 30 मुझे पहले आता था तो 40 से 45 स्पीड मिल जा रहा है, मतलब 10 से 15 स्पीड मिल जा रहा है। ये नहीं कि आपको आ, मतलब 50 से 100 स्पीड ज़्यादा बढ़ जाए, रेसिंग बाइक से चलने लगे, ऐसा नहीं है। थोड़ा बहुत स्पीड आपको मिलेगा ही। ये मेरा मतलब खुद का एक्सपीरियंस बता रहा है, खुद का एक्सपीरियंस से ही मैं ये वीडियो भी बना रहा हूँ, किसी और का मैं नहीं बता रहा हूँ। मैं खुद के मेरे जो एक्सपीरियंस हुए हैं LIQUI MOLY PERFORMANCE PACK को डालने के बाद अपने बाइक में, वही चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ, जिससे आप लोगों को भी समझ में आ जाए क्या ये काम करता है या नहीं करता है। वाइब्रेशन का तो वाइब्रेशन भी कुछ हद तक कम होता है, ये नहीं कि पूरा कम हो जाए, कुछ हद तक मैक्सिमम वाइब्रेशन कम हो जाता है। और नेक्स्ट पॉइंट ये हुआ कि ये यूज़ करने के बाद मुझे जो एक्सलेटर देने के बाद जो जर्क या झटका जिसको बोलते हैं वो फील नहीं हुआ, मतलब एक्सलेटर दे रहा हूँ झटका नहीं लग रहा है, स्मूथ गाड़ी हो गया है, बाइक पूरा स्मूथ चल रहा है और इंजन का साउंड भी कम है। अगर बात करें इंजन का हीटिंग प्रॉब्लम, तो हीटिंग प्रॉब्लम में ये बहुत माइनर ही काम किया है। पहले जितना हीट होता था उससे थोड़ा सा कम है, मतलब माइनर छोटा सा है, 19-20 का फ़र्क है। तो इंजन हीटिंग में ज़्यादा ये असर नहीं किया है। माइलेज का तो माइलेज में इसमें ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पता चला। अगर आप LIQUI MOLY PERFORMANCE PACK use करना चाहते हैं तो आप निश्चिंत यूज कर सकते हैं, क्योंकि मेरा खुद का एक्सपीरियंस में जब मैंने इसको यूज किया तो काफ़ी अच्छा शानदार रिजल्ट मुझे मिला है। और वही चीज़ मैं आप लोगों के साथ भी शेयर कर रहा हूँ कि अगर आप लोग भी अगर प्लानिंग कर रहे हैं ख़रीदने का और आप ये आ, सोच रहे होंगे कि ये काम करता है या नहीं करता है, या आपके जो भी 1500 या 1700 1800 जो भी प्राइस का आपको परफॉर्मेंस पैक पड़ रहा है वो आपका वेस्ट ना हो जाए, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। तो ये चीज़ मेरे बाइक में ये काम किया है, वही चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। जैसे स्पीड मुझे इसमें थोड़ा बहुत स्पीड मिला है, इंजन स्मूथ हो गया है, स्मूथनेस आ गया, इंजन में आवाज़ कम आ रहा है और जर्क फील नहीं हो रहा है, बाइक पूरा स्मूथ चल रहा है, ऐसा लग रहा है कि नया इंजन है और रिफाइंड इंजन हो गया, ऐसा फील हो रहा है। तो LIQUI MOLY PERFORMANCE PACK काफ़ी अच्छा काम किया है। तो यही सारा चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था, खुद का एक्सपीरियंस, कोई प्रमोशन नहीं है। तो अगर आप भी ख़रीदना चाहते हैं तो ख़रीद सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो आप मुझे लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। LIQUI MOLY PERFORMANCE PACK डलवाने के बाद मैं काफ़ी खुश हूँ कि मेरे बाइक में ये डेफिनेटली वर्क किया है। तो आपके बाइक में भी डेफिनेटली वर्क करेगा क्योंकि सेम प्रोडक्ट आपको मिलने वाला है जो भी बाइक का अगर आप लेते हैं। तो ये मैंने लिया था अपाची R T R one sixty के लिए। सब बाइकों के लिए अलग अलग परफॉर्मेंस पैक आता है, आप इनके वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ride with bike.